अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग खैरियत से होंगे। आज हाजिर हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके। इसमें जो है सऊदी अरब के जो वीज़ा हैं वो स्टैंपिंग नहीं हो रहे हैं। कौन से ऐसे वीज़ा हैं जो स्टैंपिंग नहीं हो रहे हैं, माइनस होने के बाद से भी वो प्लस हो जा रहे हैं, स्टिकर जनरेट नहीं हो रहा है। आजकल बहुत प्रॉब्लम चल रही है कौंसलेट में ये, मतलब इन सब चीज़ों को लेके। और दो ऐसे प्रोफेशन हैं जिनका वीज़ा ही स्टैम्प नहीं हो रहा है, उनके साथ कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम चल रहा है, उसके बारे में इन्फॉर्मेशन दूंगा। और आ, कई भाई साहब लोग हैं जिनके सवाल हैं, वो लोग ने कमेंट करके पूछे थे, मैसेज में पूछे थे, उसका जो है इंपॉर्टेंट सवाल है उनके, उसका जवाब इस वीडियो में देना चाहूँगा मैं। तो सबसे पहले जो है आ, एक सवाल उठाता हूँ। उन्होंने एक भाई साहब ने सवाल किए हैं कि सऊदी 90 डेज़ वीज़ा में एग्जिट ले सकते हैं क्या? अभी इकामा नहीं बना है, आए हुए पंद्रह दिन हुए हैं, और अगर ले सकते हैं तो कितना दिन लगता है एग्जिट अप्रूवल होने में? मतलब इनका कुल मिला जुला के कहना ये है कि सऊदी अरब एम्प्लॉयमेंट वीज़ा पे गया है, 90 डेज़ के अंदर इकामा बनता है, इकामा नहीं बनता है इस सूरत में, अगर इकामा नहीं बन पाए इस सूरत में इनको जो है काम वगैरह समझ में नहीं आया, इनको अगर वापस आना है सऊदी अरब से तो कैसे आएंगे? देखिए इस सूरत में क्या है कि भले ही आपका इकामा बना हो या नहीं बना हो, अगर आप सऊदी अरब में एंट्री कर गए हैं तो इसमें जो आपका कफ़िल है वो जब तक आपको फाइनल एग्जिट नहीं लगाएगा आप जो है वहाँ से नहीं निकल सकते हैं। आपके दिमाग में, कई लोगों के दिमाग में ऐसा रहता है कि भाई अभी तो इकामा नहीं बना है, अभी हम आए हैं तो चलो हम बस रिटर्न हो जाते हैं, अपना एक रिटर्न टिकट बनाते हैं और अपने देश वापस चले जाते हैं। काम नहीं समझ में आ रहा है तो आप नहीं जा पाएंगे, क्योंकि आप जो है एक बंदे के स्पॉन्सरशिप में आए, कफिल के स्पॉन्सरशिप में आए, जब तक वो आपको जो है लीगली मतलब एग्जिट नहीं लगाएगा आपको सऊदी अरब से नहीं निकलने दिया जाएगा, आपका टिकट वेस्ट हो जाएगा। तो इसका प्रोसेस क्या होता है कि कफिल इस केस में जो है अपने अफसर अकाउंट से फाइनल एग्जिट इशू कर देते हैं, जिनका इकामा नहीं बना होता है तो उनका फाइनल एग्जिट इशू कर देंगे। फिर वो जो है पेपर आप ले लीजिए, चेक कर लीजिएगा हाँ भाई फाइनल एग्जिट लग गया है, तभी आप अपना टिकट बनाइए, तभी आप वहाँ से निकलिए, नहीं तो फिर आपका टिकट वेस्ट हो जाएगा। एक भाई साहब हैं रिजवान खान, उनका सवाल है कि भाई मैं हुरूब में नहीं था बट जेल से आया, इकामा भी रिन्यू था, पाँच साल हो गया है, क्या आप सऊदी अरब जा सकता हूँ? तो आप जेल से आए तो कैसे आए? आपका इकामा भी सही था, हुरूब भी सही था, तो हो सकता है कफिल से आपका कुछ प्रॉब्लम हुआ हो। तो इन सब केसेस में अगर उसने कोई केस आपके खिलाफ कर दिया है तो केस फाइल आपको निकलवाना पड़ेगा। जवाज़ात से आप केस फाइल निकलवा के चेक कर लीजिए, या फिर आप जो है एक मतार प्रिंट आता है, एग्जिट प्रिंट, भले आपको पाँच साल हो गए हैं लेकिन जो है सेफ्टी के लिए आप कुछ पैसे खर्च कीजिए, या फिर आपके जानने वाले अगर उधर हैं सऊदी में, उनसे बात करके आप जो है मतार प्रिंट निकलवा लीजिए, केस प्रिंट निकलवा लीजिए अपना। ये दोनों प्रिंट निकाल के आप देख लीजिए, अगर उसमें मतार प्रिंट में एंट्री क्लियर है, आप जा सकते हैं, ममनू नहीं है, तो आप सऊदी अरब जा सकते हैं। दोस्तों एक और अगला सवाल ये आया है, ये है थॉर गेमिंग वाईटी। इन्होंने सवाल किया है कि मैं जो है सऊदी अरब में विजिट वीज़ा पे हूँ, शट डाउन वीज़ा पे हूँ। शट डाउन भी शॉर्ट टर्म वर्क परमिट होता है। तो ये भी वीज़ा जो है वर्क वर्क मतलब जो वर्क वीज़ा होता है वैसे ही होता है, खाली इसमें इकामा वगैरह नहीं बनता है। ये वीज़ा एक्सटेंड होकर लोग साल दो साल भी वहाँ रह सकते हैं। तो इस केस में इनका भी यही है कि भाई मैं फंस गया हूँ, मजरा में काम दे दिया है, तो क्या मैं अपना टिकट बना के रिटर्न आ सकता हूँ? इस केस में भी आप नहीं आ सकते हैं, क्योंकि किसी के स्पॉन्सरशिप में आप गए हैं, जब तक जो है वो आपको फाइनल एग्जिट नहीं लगाएगा आप जो है वापस वहाँ से नहीं आ सकते हैं। फाइनल एग्जिट लगाएगा तब आप टिकट बना के आ सकते हैं। जो लोग विजिट वीज़ा पे जाते हैं, टूरिस्ट वीज़ा पे जाते हैं, वो खुद अपने ही स्पॉन्सरशिप में रहते हैं, उनको कोई स्पॉन्सर नहीं करता है, उनका कोई कफील नहीं रहता है, तो वो जब चाहें अपना टिकट बना के रिटर्न आ सकते हैं उस वैलिड वीज़ा के अंतर्गत में। एक आतिफ आलम भाई है, उनका सवाल है कि गम का अपॉइंटमेंट कैंसिल करने के बाद दूसरा अपॉइंटमेंट कितना दिन में ले सकते हैं। देखिए गम का अपॉइंटमेंट, अगर गम का अपॉइंटमेंट हो चुका है, गम का इशू हो चुका है, तो वो कैंसिल नहीं होता है, वो एक महीने के लिए वैलिड रहता है। उस एक महीने में आप जाके मेडिकल करा सकते हैं। उसमें अगर कुछ गलती हुई है, लाइक कभी पासपोर्ट नंबर, नाम वगैरह भी गलती हो जाते हैं, तो जो डॉक्टर है वो सही कर देंगे जहाँ पे आप मेडिकल सेंटर में मेडिकल कराएंगे। जब वो एक महीने की वैलिडिटी रहती है, एक महीने के बाद फिर आप दूसरा गम का निकाल सकते हैं। और एक और सवाल, ये भी सवाल उसी के रिगार्डिंग है, जुबेर भाई का। अस्सलाम वालेकुम भाई, थोड़ा एग्जिट के बारे में बताओ, मुझे आए हुए सोलह दिन हुए हैं, कफील बोला बोल रहा हूँ मुझे भेज दो, तो एग्जिट मतलब कितने दिन में लग जाएगा? भाई ये एग्जिट जो होता है अफसर से कफील लगा सकता है, बिना एग्जिट के आप नहीं निकल सकते हैं, भले इकामा बनाओ नहीं बनाओ। तो कफील जो है तुरंत चाहेगा तुरंत अपने अफसर अकाउंट से आपका एग्जिट लगा देगा, उसके बाद आपके हाथ में दो महीना रहेंगे, वो जब चाहें आप जो है सऊदी अरब छोड़ के अपना टिकट बना के वापस आ सकते हैं। एक जो है अगला जो अपडेट है और आखिरी मतलब जो सवाल आया है आलम खान भाई का, भाई ड्राइवर का वीज़ा स्टैंप होगा कि नहीं, मेरा पासपोर्ट Mumbai एम्बेसी में पड़ा है, प्लीज़ रिप्लाई कीजिए। तो सबसे पहले आप लोगों को जानकारी देना चाहूँगा आलम भाई या जितने भी व्यूअर हैं उन सभी लोगों को कि सऊदी कौंसलेट जो है हाउस ड्राइवर का वीज़ा जो है नहीं लग पा रहा है, सऊदी कौंसलेट में नहीं लगा पा रहा है, और आमिल मंजिली का वीज़ा यानी डोमेस्टिक वीज़ा जो है अभी कौंसलेट में नहीं लग रहे हैं। एक जो है तर्क दिया गया है कौंसलेट की तरफ से, वो तर्क जो है इलॉजिकल है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। तर्क में ये बताया गया है कि जो वीज़ा आपको आपको सऊदी ने कफिल ने इशू करके दिया है वो हाउस ड्राइवर का यानी साइक खास का है, और हमारे सिस्टम में जब हम वीज़ा लगाने जाते हैं तो हमारे सिस्टम में साइक खास प्रोफेशन ही नहीं आ रहा है, इसमें प्रोफेशन आ रहा है साइक सैयारा खास, तो साइक सैयारा खास प्रोफेशन आ रहा है, तो ये हो सकती है। तो इसके वजह से जो है ना जितने भी हाउस ड्राइवर के वीज़ा हैं वो नहीं हो रहा है। कभी बार वीज़ा जो है लग जा रहा है, वीज़ा माइनस हो जा रहा है, दिखा भी दे रहा है कि वीज़ा लग गया, वीज़ा नंबर शो हो गया, कफिल का नाम आ गया, फिर शाम को जो है उल्टा वो फिर उड़ जाता है, फिर वो रिजेक्शन हो जाती है, फिर वापस पासपोर्ट लेके चले जाते हैं। ऐसा दिल्ली सबमिशन में भी हो रहा है, ऐसा Mumbai सबमिशन में हो रहा है। अब लेकिन अभी हम लोग ये सोच रहे हैं कि भाई ये सीन क्या है, इसमें गलती किसकी है। हाउस ड्राइवर का वीज़ा भी तो सऊदी मिनिस्ट्री ने ही दिया है, सवा खास का वीज़ा, साइक खास का वीज़ा सऊदी मिनिस्ट्री ने इशू करके दिया है, और जो इन लोग की साइट है वो भी सऊदी मिनिस्ट्री की साइट है, तो दोनों तो एक जैसी है, तो उसमें प्रोफेशन अलग है, इसमें प्रोफेशन अलग क्यों बता रहा है? साइक सैयारा खास कौंसलेट के सिस्टम में आ रहा है, इसी की वजह से वीज़ा नहीं लग रहा है। अब ये आगे कब तक वीज़ा नहीं लगेगा, कब लगेगा, कब तक ये लोग का सिस्टम सही होगा, कुछ नहीं कह सकते हैं। लेकिन एक चीज़ तो ये क्लियर है कि रमज़ान में नहीं होने वाला है, क्योंकि रमज़ान में आप लोगों को मालूम है कि अरबी लोग जितने भी होते हैं, अरबी लोग उतना काम धंधा नहीं कर पाते हैं, कोटा भी कम हो गया है। पहले नब्बे नब्बे या सत्तर सत्तर पासपोर्ट सबमिशन हो रहे थे, अभी चालीस पैंतालीस पासपोर्ट ही का कोटा कर दिया गया एक ऑफिस का पर डे का। तो ये सब सीन चल रहा है। ये बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न है कि ये वीज़ा क्यों नहीं लग रहे हैं। इसमें और भी कैटेगरी है, आमिल आदि का भी वीज़ा नहीं लग रहा है, उसका भी अलग सीन है। तो अब आने वाले ईद के बाद क्या होगा क्या नहीं होगा उसका देखा जाएगा। लेकिन ये जो प्रॉब्लम है वो उन्हीं के साइड से है। साइक खास जो जो है इसमें किसी ऑफिस का या किसी कफिल का कोई प्रॉब्लम नहीं है। उन कफिल ने वीज़ा दिया, ऑफिस ने सबमिशन कर दिया, लेकिन प्रॉब्लम जो आ रही है वो कौंसलेट के साइड से आ रही है। उन्हीं के मिस्ट्री के थ्रू ये जो है प्रॉब्लम आ रही है कि भाई साइक सैयारा खास कौंसलेट में दे दिए हैं और साइक खास का वीज़ा दे दिए हैं। पहले साइक खास ही आता था, ईजिली लग जाता था, लेकिन इनके सिस्टम हमेशा अपडेट होते रहते हैं, तो कुछ कह नहीं सकते हैं। हो सकता है आने वाले दिनों में इन सब चीज़ों को प्रोफेशन जो ये दिक्कतें आ रही है प्रोफेशन की, हो सकता है आने वाले दिनों में इसको सही कर दिया जाए, या फिर जो है साइक खास का वीज़ा इशू करना बंद हो जाए, साइक सैयारा खास का वीज़ा आए जो कि कौंसलेट में हो। अब आने वाले दिनों में क्या होगा, जो भी रहेगा, अगर कुछ भी अपडेट आएगा तो बिल्कुल आप लोगों को अपडेट करूँगा। तो चलिए आज की वीडियो करता हूँ यहीं समाप्त, मिलते हैं ऐसे कुछ अगली वीडियो में। Thank you guys, thank you for watching.